चीज वाली आलू वाली या पनीर वाली टोस्ट हम हमेशा बनाते हैं आप एक बार इस मंचुरियान टोस्ट को न्यूवियर पार्टी के लिए बना के देखिए यह थोड़ा सा डिफरेंट है यूनीक है और इसे बनाना बहुत ही आसान है अगर यह किसी को साफ करेंगे तो ग चोटाय को बारी कटावा गाजर उसके साथ साथ हम लेंगे एक चोटाय को पारी कटी हुई गोबी डाल देंगे हम इसमें सारी सबजियां एक समान की कॉंटिटी में ले और इसके साथ हम डालेंगे एक चमाच मेदा और एक चमाच कॉन फ्लोर फिर इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चामज चेली सस फिर इसके साथ हम डाल देंगे एक छोटा चामज स्वया सस उसके साथ हम डाल देंगे एक छोटा चामज सेजवाइन चटनी बेज मंचुरियन बनाने के लिए हमने जो सास यूज के हैं वो सारी सास हम इसमें डाल देंगे फिर उसके साथ हम इसमें सब्सिम्हात के अनुसार नमक डालेंगे तो आप ने देखा कि मंचुतियान बनाने के लिए इस्तेमाल किया है, वो सबजियों को अच्छे से बाइंडिंग करने के लिए इस्तेमाल होता है, ताकि जब हम ये टोस्ट का बनाएंगे, सबजियां जो है, वो ब्रेड से अलग ना हो, अगर आपको लगे कि सबजियां थोड़ा सा बिखा रहें तो आप इसमें थोड़ा और मेदा और कॉन्फलर आड़ कर सकते हैं जो आप देख सकते हैं में ब्रेट के उपर सबजियां हैं इसको एकेस से इसको उपर अच्छे से फेला रही हूं अब इनको इसी तरह से सबजियों को ब्रेट स्लाइस अब आम इसके उपर डाल देंगे सफे तिल यानि सिसमी सीड अगर आपको सिसमी सीड का पसंद नहीं है तो आप अगर चीज को जादा पसंद करते हैं तो आप इसके उपर जादा चीज भी डाल सकते हैं ये हमारा जो ब्रेड ये वो टोष्ट करने के लिए विल्कुल तयार है। यहां पर तावच का इस्तPr commercially कर रहे हूँ इसे टोष्ट करने के लिए तो तावच को थोड़ा गरम करके इसके ऊपर बटर डाल दे। और इसके बाद हम ले जो ब्रेड बना के तयार गया थैं इसको इसके उपर रख दे और थोड़ा सा लो फ्रेम में इसके अच्छे से शेख दे और जब ये नीचे से गुल्डन कलर हो जाएगा तो हम इसको पलार दें तो जब टोस्ट को पलट रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि ये जो सब्चिया हैं वो बिक्रिन हैं ये दिखिए ये हमारा जो टोस्ट ये वो बनकर बिलकुल तयार है अब इस टोस्ट को हम क्या करेंगे गर्मा गरम साव करेंगे दो इसमें कट कर हम हमेशा घर में आलू के पनीर के चीज के या फिर मॉस्रूम के सैंविच हमें सब बनाते रहते हैं आप एक पार इस मंचुरियन टोस्ट को बना के देखिए इसका टेस्ट और इसका जो कलर है वो कितना लाजबाब बनता है इसमें जो हम सीशमी सीट का यूज किया हैting उसका टेस्ट इसम एन्हांस करता है थो आप इस रसेपिक को घर में जरूर बनाएए और मेरे साथ अपने experience कमेंट में सेल कीजिए Grande, मारे श